दोस्तों, जब हम नहा लेते हैं तो हमारा शरीर एकदम ताज़ा हो जाता है, हमारा शरीर एकदम फ्रेश अनुभव करता है और हम एक दिन तक पूरा फ्रेश रहते हैं। लेकिन दूसरे दिन फिर से हमें नहाने की ज़रूरत पड़ती है। ऐसा नहीं होता है कि हम एक बार नहा लें तो अब हम हमेशा के लिए फ्रेश ही रहेंगे, और इसीलिए हमें हर रोज़ नहाना पड़ता है। दोस्तों, यही बात हमारे मन पर भी लागू होता है। कुछ लोग ये कहते हैं कि हमें एक बार तो ज्ञान की बात मिल ही गई, हम तो चीज़ों को समझ ही गए, तो फिर से बार बार उसी चीज़ को पढ़ने की और सुनने की क्या ज़रूरत है। दोस्तों, जब हम नहाते हैं तो हमारा शरीर एक बार धुल जाता है, लेकिन वो बाहर बहुत सारे काम करता है, बाहरी वातावरण में जाता है और इधर उधर इतने जगह पर जाता है कि हमारा शरीर क्या हो जाता है, धूमिल हो जाता है। हमारे शरीर के ऊपर धूल धक्कड़ और बहुत सारी चीज़ों की परत जम जाती है। अगर वो ना हटे तो हमारा शरीर पंक्चुअल वर्क नहीं कर पाएगा। जिस तरह शरीर अलग अलग जगह जाकर फिर से गंदा हो जाता है और उसे धोने की जरूरत पड़ती है, जिसे हम नहाना कहते हैं, उसी तरह हमारा जो मन भी होता है वो भी अलग अलग लोगों से मिलके फिर से वो धूमिल हो जाता है। हमारे मन के ऊपर भी धूल की परत जम जाती है। और इसीलिए जिस तरह हम अपने शरीर को धोते हैं, जिसे नहाना कहते हैं, हर रोज़ रेगुलर, उसी तरह हमारे मन को भी मोटिवेट करने की ज़रूरत हमेशा पड़ती है, रेगुलर पड़ती है। एक बार मोटिवेट होकर हमारा मन परमानेंट फ्रेश हो गया, ऐसा कभी नहीं होता। दोस्तों, आप ये अपने डेली रूटीन में देखिएगा कि जब आप नहा लेते होंगे तो आपका शरीर तो फ्रेश रहता है, अच्छा खाना खा लेने के बाद शरीर तो फिट रहता है, फिर भी हमें कोई चीज़ की कमी लगती है। ऐसा लगता है कि कोई चीज़ बार बार रिपीट हो रहा है, और वो कमी कुछ और नहीं है, वो कमी ये है कि हम अपने शरीर को अपने मन से अलग समझ लेने की कमी है। वो कमी कुछ और नहीं है, वो कमी है कि अपने तन को और मन को अलग समझ लेते हैं। देखिए मित्रों, ये कोई किताबी बातें नहीं है। हमारा शरीर केवल तन से नहीं बनता, हमारा शरीर तन और मन दोनों से बनता है। और हमें कम्प्लीटली फ्रेशनेस का, हमें कम्प्लीटली एक ऊर्जावान होने का एहसास तभी आ सकता है जब हमारा तन और मन दोनों फ्रेश हो। और हम क्या करते हैं दोस्तों, तन को तो पूरा ध्यान दे देते हैं, तन का पूरा ध्यान भी रख लेते हैं, इसलिए हमारा आधा फ्रेशनेस, आधा काम तो हुआ दिखता है, लेकिन सेकेंड पार्ट जो मन है उसके लिए कुछ नहीं करते। हम उसको मोटिवेट नहीं करते, हम उसका स्नान नहीं कराते motivation से, इसलिए हमारा मन एक अजीब टाइप का धूल धक्कड़ से जमा फील होता है और हमें लगता है कुछ ना कुछ कमी है। इसलिए दोस्तों, हम लोग को डेली कोई ना कोई अच्छी किताब, प्रेरणादायक किताब पढ़नी चाहिए। और वह किताब नहीं मिलती है तो आजकल साधन भरे पड़े हैं, हमें यूट्यूब में अलग अलग मोटिवेटर का एक video तो दिन में जरूर देखना चाहिए। ये हमारे मन का स्नान है। तन का तो आप लोग ध्यान अच्छे से दे ही रहे हैं, और एक बार मन का ध्यान दे दीजिए अच्छे से, फिर देखिए आपके डेली रूटीन में जो कमी खलती है ना, वो दूर हो जाएगी। हमारा शरीर तन और मन दोनों से मिलकर बना हुआ है और दोनों अगर फ्रेश रहे, दोनों अगर स्वस्थ रहे, तभी हमारा शरीर स्वस्थ रहता है। इसके असंख्य उदाहरण भरे पड़े हैं। आप देखिएगा बहुत सारी बीमारियों में ऐसा होता है कि आदमी का मन डिस्टर्ब रहता है, जिसके कारण शरीर बिगड़ता है। पहले तो केवल दिल की बीमारी के लिए बताया जाता था कि आदमी दुखी रहेगा तो दिल का बीमारी पकड़ेगा, लेकिन अब तो पेट की बीमारी, किडनी की बीमारी, सर की बीमारी, सब चीज़ का आधार टेंशन का होना का बताया जाता है। और टेंशन का संबंध किससे है? मन से है। अगर हमारा मन ठीक से काम नहीं करेगा, वो फ्रेश नहीं रहेगा, तो हमारा शरीर का जो अंदरूनी जो अंग हैं, जो हमारे लिए दिन भर काम करते हैं, जो हमें दिखते नहीं हैं, उस पर भी बहुत गहरा असर पड़ता है और वो सारे के सारे पार्ट ठीक से काम नहीं कर पाते। इसलिए हम लोग को अपने मन को भी फ्रेश और खुश रखना ही चाहिए। दोस्तों, तो मेरा video का सार ये है कि हमारा शरीर हमारा तन और मन दोनों से मिलकर बने हैं और किसी भी एक पार्ट को दूसरे पार्ट से अलग नहीं किया जा सकता। इसलिए अगर आपको फ्रेश रहना है, स्वस्थ रहना है, तो तन और मन दोनों का ध्यान रखना पड़ेगा। और अगर हमें कम्प्लीटली फ्रेश रहना है तो हमारे तन के साथ साथ हमारे मन का भी स्नान करना पड़ेगा और इसके लिए हमें किसी न किसी के विचार डेली सुनने पड़ेंगे। तो दोस्तों, यही सब को देखते हुए मैं दिन में एक बार जरूर motivational video डालता हूँ। तो दोस्तों, दिन में कम से कम किसी एक मोटिवेटर को तो जरूर सुनिए, तो देखिए आपका लाइफ कितना हरा भरा दिखता है, आपका जीवन में कितना ज़्यादा रोमांच भर जाता है और आप हर रात को वेट करेंगे कि कल सुबह कौन सा रोमांचक काम करना है। तो दोस्तों, आपको मेरा video कैसा लगा, अच्छा लगा या ख़राब लगा, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए और अगर कुछ कमी लगा तो प्लीज़ कमेंट करके राय दीजिए। अगर आपको भी कोई टॉपिक ऐसा लगता है जिस पर video बनाया जाना चाहिए तो प्लीज़ आप लिखिए, मैं पूरा प्रयास करूंगा कि उस पर video बना सकूं। कई मेरे ऐसे ऑडियंस भी है जिन्होंने कमेंट में मेरे से रिक्वेस्ट किया था कि मैं उस टॉपिक को video बनाऊं, तो मैंने उनको उस टॉपिक video बना कर दिया है और बाकायदा उनका नाम लेते हुए कि इनके रिक्वेस्ट पर मैंने ये video बनाया है। दोस्तों, अगर आपको ये video काम का लगा हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इस टाइप का जब भी मैं कोई video डालूँ तो उसका पहला नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे और आप इस video का लाभ उठा सके, क्योंकि मैं डेली एक video डालता ही डालता हूँ। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं अगली video में एक नए ऊर्जावान विचारों के साथ।